गाइस यह है एक और डिजिटल टाइमर आप देख सकते हैं कि राउंड फेस है इस टाइमर का बाकी टाइमर की तरह यह भी एक वीगली प्रोग्रामेबल टाइमर है ब्लैक पी एलेक्टरड़क कमपनी से सप्लाइ करती है इस टाइमर के स्पेसिफिकेशन्स आज हम देखेंगे तो चलिए गाइस लेट स्टार्ट आप कर दो अज़िए यहां एलसीडी डिस्पलेइ एप्यस प्लास्टिक मटेरियल की बॉड़ी है बैक साइड स्पेसिफिकेशन्स मेंशन्स इंपूट शाइड है और यह आउट्पूट साइड है और यह आउट्प यह मॉडल नंबर है माउन करने के लिए चार होल्स मिल जाते हैं और ड़स से प्रटेक करने के लिए एक ट्रांसपरेंट लेड मिल जाती है नीचे चार कॉंटेक्ट है जहां यह है 230 वोल्स इनपूट के लिए और यह है लोड आउट्पूट के लिए LED बल्ब है यहां वोल्ट्स to 250 वोल्ट्स, 50 हर्ट्स to 60 हर्ट्स, आउट्पूट वोल्टेज रेंज भी सेम है, करन की बात करें, तो 30 A at 250 V AC और 20 A at 30 V DC ये उपरेट कर सकता है, 16 on-off टाइमर सेटिंग्स हैं इसमें, तो देख लेते हैं, प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं, सबसे पहले डिवाइस को reset कर ले, अब current day और time सेट करना है, तो day सेट करने के लिए clock बटन दबा के day बटन से setting करनी है, आज है Thursday, अब time, hour सेट करें बिल्कुल सेम, 17 hours याने शाम के 5 बचे और minutes है 5, day and time सेट है, अब programming करने के लिए timer बटन प्रेस करें, यहाँ आप देखेंगे 1 on, 1 off, 2 on, 2 off and so on up to 16 16 on, 16 off, तो मैं 1 में on time सेट करता हूँ, day Thursday, hours 17 और minutes 8, अब off time मैं सेट करता हूँ, timer को और एक बटन प्रेस करना है, day Thursday, hours 17 और minutes 10, similarly आप 2 में या जहाँ चाहें वहाँ 16 तक आपके application के according timer सेट कर सकते हैं, exit करने के लिए clock बटन प्रेस करें, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि इस timer में 3 modes हैं, यह है permanent off mode, यह है automatic mode, और यह है permanent on mode, as you can see 1708 पर load on हो गया है, और 1710 पर load off हो गया है, इस device में भी after a long usage, plus minus 1 second का error देखने को मिल सकता है, तो medical equipment के लिए इस timer का use बिलकुल भी ना करे, अगर आप इस timer को खरीदना चाहते हैं, तो BlackT Electrodeck Company इसे supply करती है, contact details, purchase links हमने description में दी हुई है, personal inquiry के लिए आप हमारे Instagram page पर भी हमें DM कर सकते हैं, उसकी भी link हमने description में provide की है, ऐसी information से भरे videos, अगर आप future में भी चाहते हैं, तो channel को subscribe करें और video को like करें, आपके सवाल, doubts या सुजाओं हमें comments करें, हम पूरी कोशिश करेंगे reply करने की, तो guys मि अगली वीडियो में, तब तक take care and join